दोस्तो आज हम जानते के भारत के राजमारुगों में मील के पत्तर रंगीन क्यों होते हैं क्या आपने कभी ध्यान दिया कि सड़क के किनारे रंग बिरंगे मील के पत्तर होते हैं अलग अलग जगा पर इनका रंग बदलता जाता है, यानि हाइबे पर सफ़र करते वक्त मील के पत्तर या माइल स्टोन का रंग बदलता रहता है, क्या आप जानते हैं कि सड़क के किनारे या हाइबे पर मील के पत्तर क्यों होते हैं, क्यों ये अपना रंग बदलते हैं, मील के पत्तर एक पगार का पत्तर है जो हमें बताता है कि निश्चित स्थान से हमारा गंतर भी कितना दूर है भारत पर सभी सड़कों पर एक जैसे पील के पत्तर नहीं होते हैं यहां निर्बर करता है कि हाइबे पर जैसे की दास्टी राजमार्ग, राज राजमार्ग, जीला गाओं की सड़कों के लिए अलग-अलग रंकी पट्टियों वाले पत्थर होते हैं नमबर एक मील के पत्थर या माईले स्टोन पर पीले रंकी पत्थी सड़क पर चलते वक्त या ड्राइब करते वक्त किनारे पर एक ऐसा पत्थर दिखे जिसका उपरी हिस्सा पीले रंग का हो तो समझ जाईए कि आप नैस्टरल हाईवे या रास्टी राजमार्ग पर चल रहे हैं इससे या पता चलता है कि पीले रंग का पेंटेट माइल स्टोन या मील का पत्थर भारत में अधिकतर रास्टी राजमार्ग पर ही लगाया जाता है पॉइंट नमबर टू मील के पत्थर या माइल स्टोन पर हरे रंग की पट्टी जब आपको सड़क पर हरे रंग का मील का पत्तर दिखाई दे तो समझिए कि आप राश्टी राजमाग पर नहीं बलकि राज्य राज्माग या स्टेट आईबे पर चल रहा है बारत में जब सड़कों का निर्माग राज्य द्वारा होता है तो इसे हरे रंग के माईलिस्टोन या मील के पत्तर लगाए जाते हैं और इन सड़कों की देखवार पूर्ण रूप से राज्य की होती है मील के पत्तर या माईलिस्टोन पर काले या नीले रंगी पट्टी जब आपको सड़क पर काले नीले या सपेज रंगी पट्टी वाला माईलिस्टोन दिखे तो समझ जाईए कि आप किसी बड़े सहर या जिले में आ गए हैं साथ ही वह सडक आने वाले जिले के नियनतर में आती है। इस सडक की देखवाल उसी सहर का प्रसर्शन द्वारा की जाती है। मेल के पत्तर या मायल स्टोन पर नारंगी रंगी पत्टी जब आपको सड़क के किनारे नारंगी रंगी पत्टी वाला मायल स्टोन या मील का पत्तर दिखाई देता है तो समझ जाईए कि आप किसी गाउं या फिर गाउं की सड़क पनाएं या पत्टी प्रधानमंत्री ग्र बताता है और साथ ही सही दिशा का भी ग्याद करवाता है दोस्तों ऐसा करता हूँ कि आपको यह फैक्ट पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए दाट वाद